करते हैं ये क्वेश्चन करते हैं, ठीक है ठीक है ठीक है। जो बच्चे लास्ट में फिर आते हैं ना ज्वाइन, अभी देखो आप बिल्कुल रिलैक्स होके कर रहे हो और एक एक क्वेश्चन कॉन्सेप्ट ढूंढ ढूंढ के कर रहे हैं, और एग्जाम से पहले जो बच्चा तैयारी करता है ना तो ढूंढ ढूंढ के टॉपिक छोड़ते हैं वो, फर्क ये है। करंट एसेट, करंट लाइबिलिटी, ठीक है। चलिए sir, prepare a working capital forecast. Forecast का मतलब क्या होता है सर? फ्यूचर। फोरकास्ट मतलब फ्यूचर, और working capital हमेशा किस इवेंट पे होता है? फ्यूचर पे ही होता है। फोरकास्ट मतलब पास्ट इवेंट पे तो हो ही नहीं सकता, ये तो जितनी जरूरत पड़ेगी वो होगा। इसलिए ऊपर हेडिंग में मैं कई बार आपने देखा होगा लिखता हूँ एस्टिमेटेड working capital, ठीक है ना। कहता है production during the previous year एक लाख यूनिट किया था प्रीवियस ईयर में, the same level activity intended to maintain during the current year, बोलता है यही हमारा रहने वाला है। द एक्सपेक्टेड सेलिंग प्राइस, इसने सारी चीजें दे दिया। रॉ मटेरियल कहता है मेंटेन तीन महीने के लिए, every unit production remain process two महीने के लिए कहता है। अज्यूम करता है कंसिस्ट हंड्रेड परसेंट रॉ मटेरियल जाएगा, वेजेस ओवरहेड। देखिए ध्यान दीजिए क्या कहता है, अज्यूम टू बी आपका consisting of hundred percent raw material, wages and overhead, मतलब ये सब हंड्रेड परसेंट के लिए कह रहा है ये इस क्वेश्चन में। हम अगर सवाल कह दें ना भैया हंड्रेड परसेंट है तो आपको हंड्रेड लेना है, जैसे पिछले क्वेश्चन में पचास बोला था तो पचास लिया था। ये लाइन यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। Finish goods remain warehouse तीन महीने के लिए, क्रेडिट अलाउड बाय क्रेडिटर चार महीने के लिए, और delivery of raw material credit given to the debtor तीन महीने देंगे हम। Date of dispatch, the estimating balance cash में हमें दो लाख रुपए रखने हैं। लेग पेमेंट इन वेजेस डेढ़ महीने का, सॉरी आधे महीने का, लेग पेमेंट इन एक्सपेंस आधे महीने का। सेलिंग प्राइस है आठ रुपए, तो आठ रुपए के हिसाब से आठ रुपए का फोर्टी परसेंट क्या होगा, तीन रुपए बीस पैसे, ट्वेंटी परसेंट वन रुपीज सिक्सटी पैसे और वन रुपीज सिक्सटी पैसे, ये निकाल लिया। ये सभी किस पे निकाला गया, आठ रुपए का परसेंटेज निकाला है मैंने, जो भी परसेंटेज था उसके हिसाब से रेट आ गया ये। आगे कहता है you are required to ask, और आपसे आस्क किया जाता है, required to ask make a provision ten percent contingency. Contingency का आपको प्रोविजन बनाना है। कंटिजेंसी कब बनाते हैं, सबसे लास्ट में। Relevant assumption may be made. अब रेलेवेंट अजम्पशन की अगर बात कर रहे हो तो एक अजम्पशन ही लिया जा सकता है यहाँ पे कि आपका रॉ मटेरियल और ओवरहेड कितने परसेंट होगा हमारा, फिफ्टी परसेंट। एक अजम्पशन लिया जा सकता है, बाकी हम लेंगे नहीं, अभी देख लेते हैं। सबसे पहले हम ले लेते हैं रॉ मटेरियल। सर मंथली चल रहा है तो इसको मंथ में बदलना थोड़ा सा बदल लेते हैं। यूनिट एक लाख डिवाइड ट्वेल्व हो रहा है, डिवाइड देखो पूरा ये पॉइंट में आ गया, ये पॉइंट में आ रहा है थ्री थ्री थ्री, तो आप पॉइंट में आ रहा है ना, तो अब इसको हम पहले डिवाइड ना करके हम यहीं लिखेंगे एक लाख इंटू में कितने महीने है सर, तीन महीने, तो थ्री बाय ट्वेल्व, ठीक है ना, ऐसे लेके चलेंगे क्योंकि पॉइंट में आ गया। रेट क्या है हमारा थ्री पॉइंट टू, थोड़ा लेंदी हो जाएगा आपका। अगर आपने स्टार्टिंग में पॉइंट में ले लिया तब भी ठीक है, अगर आप ले लेते हो, कितना आया था हमारा, अगर आप ये भी ले लेते हो तो आंसर एग्जैक्ट बुक से मैच नहीं खाएगा, थोड़ा बहुत फर्क आ सकता है, ठीक है, इसलिए मैंने कहा सिर्फ। कह रहे हैं बच्चे दस लाख है, ओके ठीक है, दस लाख है तो एक तीन और आ जाएगा, दस लाख ले लेते हैं, ठीक है, मैंने ले लिया दस लाख, दस लाख ले लिया, ले लिया। चलिए <coughs> डिवाइडेड बाय चार इंटू थ्री पॉइंट टू, ये आ गया आठ लाख रुपए। इसके बाद W I P, W I P एक बार गौर और करते हैं और एक बार पढ़ते हैं अच्छे से। क्वेश्चन ने हालाँकि अजम्पशन बोला है, मैं मिटा रहा हूं। डब्ल्यू आई पी को एक बार पढ़ लेते हैं क्या कहता है। कहता है every unit production remain in the process two month, जब प्रोडक्शन होता है उसमें रहता दो महीने हैं, and assume to be consisting of hundred percent raw material, assumption low raw material hundred percent होता है, इसके बाद कॉमा है, कहता है वेजेस एंड ओवरहेड, क्वेश्चन में क्लियरिटी नहीं कहा कि वेजेस एंड ओवरहेड कितने परसेंट होता है, तो यहाँ पे दो अजम्पशन माने जा सकते हैं क्योंकि कॉमा के बाद आपका सेंटेंस बदल जाता है कई बार। तो यहाँ पे ये अजम्पशन भी ले सकते हो कि इसने सिर्फ 100% रॉ मटेरियल के लिए बोला होगा। दूसरा अजम्पशन हो सकता है कि 100% इसने तीनों के लिए बोला होगा। आपको नीचे बोला हुआ है कि रेलेवेंट अजम्पशन लीजिए, तो मैं तीनों को 100% मान लेता हूं, बात बन जाएगी। ठीक है, कितना मान लूं मैं तीनों को? 100। और ये अजम्पशन नोट दूँगा, तीनों को 100%, तब तो मजा आ गया। तीनों 100% जब आ जाए ना तो, तो आप इजीली कर सकते हो। कैसे कर सकते हो? आप एक चीज और नहीं सीख लोगे, तीनों 100% होगा तो डब्ल्यू आई पी में क्या होगा सर? तीनों ही 100% है, ये मिट कैसे गया? 1.6, इसको जोड़ लेते हैं। टोटल कॉस्ट क्या है? 3.2 प्लस 1.6 प्लस 1.6, 6.4, ठीक है ना। तो यहाँ पे इस तरीके से भी किया जा सकता है। हमारा 1 लाख into two by twelve into में सिक्स पॉइंट फोर, सभी 100% है तो हमें 100% लिखने की जरूरत नहीं है, ये ऑलरेडी 100% होगा, समझे सर? आपने यहाँ पे रॉ मटेरियल नहीं लिया, यहाँ पे लेबर नहीं लिया, आपको लेना है तो आप लेके कर सकते हो, नहीं अगर हम अलग अलग, पता है क्यों यहाँ पे डिफाइन करते थे वर्क इन प्रोग्रेस को? रीजन था क्योंकि कुछ पार्ट 50% वाला था और कुछ पार्ट 100, इसलिए करते थे। बाकी आपकी इच्छा हो तो लिख सकते हो रॉ मटेरियल, मैं स्पेस बचाने के लिए भी डायरेक्ट कर सकता हूँ। तो 10 लाख, यहाँ पे बार बार मैं 1 लाख लिख रहा हूँ, 10 लाख है, ये आ गया 10 लाख पाँच बार, ये आ गया, ठीक है, क्लियर है। चलिए अब क्या ले ले हम, एफजी ले लेते हैं। एफजी भी 10 लाख, और एफजी के लिए जो टाइम गिवन है आपको, कहता है फिनिश गुड्स जो रहेगा आपका, फिनिश गुड्स ये कितने महीने रहने वाला है? 3 महीने, तो इंटू में 3/12 और इंटू यही 6.4 चलेगा क्योंकि टोटल कॉस्ट से करते हैं। तो 10 लाख डिवाइडेड बाय 4 इंटू 6.4, ये आ गया 16 लाख, समझे। इसके बाद डेटर, डेटर भी यही रहेगा, लेकिन डेटर का टेन्योर कितना है? क्रेडिट अलाउड टू क्रेडिटर 4 महीने है, लेकिन हम 3 महीने का दे रहे हैं उसको टाइम, तो थ्री बाई ट्वेल्व इंटू में सिक्स पॉइंट फोर, सेम आंसर आ गया सर। अब डेटर के बाद क्या होता है? कैश। सवाल में कैश का डिजायर बैलेंस 2 लाख रुपए था, आई थिंक 2 लाख रुपए, और तो कुछ है नहीं। ये आ गया ग्रॉस working capital.
सबको टोटल कर लेंगे, बाद में करेंगे। रॉ मटेरियल दस लाख इंटू में सप्लायर को हम कितने दे रहे हैं? चार महीने, चार बटे में बारह इंटू में कितने? Three point two divided by into चार डिवाइडेड बाय बारह इंटू थ्री पॉइंट टू, ये भी पॉइंट में आ गया साहब। One zero six six six, एक बार सिक्स और सेवन माइनस हो जाएगा ना वो जाके आगे। रॉ मटेरियल के बाद लेबर दस लाख चार बटे बारह इंटू वन पॉइंट सिक्स, क्योंकि दोनों एक ही है। आप यहाँ लेबर एंड ओवरहेड वाली भी प्रोसेस कर सकते हो। पांच लाख तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस। Overhead sir same lag payment है। अरे यहाँ एक गड़बड़ हो गई, कितने टाइम लेना था? आधा महीना, ठीक है ना। कितना टाइम लेना था? आधा महीना लेना था, मैंने चार महीने ले लिए, जो गड़बड़ी हो गई। आधा मतलब पॉइंट फाइव डिवाइडेड बाय ट्वेल्व, ये आ गया हमारा six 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 six, ठीक है। और ये भी क्या आएगा हमारा पॉइंट फाइव डिवाइड ट्वेल्व इंटू में one point six, six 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 six, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। चलिए ऊपर का टोटल कर लेते हैं। आठ लाख, आठ लाख के बाद कितना आ रहा है बताओ? बताया था कुछ अभी आपने? छियासठ हजार, यही है ना पक्का? नहीं वो तो आप हर बार ही गलत बता रहे हैं शुरू से। ये भाई पूरा आ गया हमारा बारह लाख, इसको सेवन कर देते हैं, माइनस कर दो।
ये आ गया forty six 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 seven, plus कर दो कंटिजेंसी कितने परसेंट, दस परसेंट। ये आ गया चालीस चालीस सिक्स सिक्स सिक्स, बहुत सारे सिक्स आ गए भाई इसमें तो, प्लस कर देते हैं। चेक कर लीजिए आप टोटल, ये आ गया। एक दो रुपए ऊपर नीचे चलेगा, दस रुपए तक भी जा सकता है। अजम्पशन क्या लोगे, we assume that work in progress, labour and overhead completed hundred percent. हमने अजम्पशन लिया कंप्लीटेड है हंड्रेड परसेंट, ये नोट दे दिया। दूसरा अजम्पशन क्या मान सकते हैं सर, ये एक्सपेक्टेड कैश लेना है, बिल्कुल जो एस्टिमेटेड बैलेंस कैश है ये भी लेना पड़ेगा, कैश का बैलेंस है। और दूसरा अजम्पशन क्या मान सकते हो, फिफ्टी परसेंट। अगर फिफ्टी परसेंट लोगे तो यहाँ कहानी बदल जाएगी डब्ल्यू आई पी में। बुक में चेक कर लीजिए आप क्या अजम्पशन लिया है। अच्छा नहीं, ये सेम क्वेश्चन है कि नहीं है, ये देखो लास्ट में लगाया तो लास्ट में ही होगा, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है शायद, ये थर्ड लास्ट है। नहीं, ये नहीं, ये तो सेम ही है।
चलिए इसके अंदर एक और अजम्पशन ले सकते हैं, एस्टिमेटेड कैश कह रहे हैं लेना होगा, कहता है estimated balance cash to be held, जो हमें हेल्ड करना है तो सर ये लेना होगा। एक ही अजम्पशन ले लीजिए आप, अजम्पशन लेने की जरूरत नहीं है, बुक में ये मान सकता हूँ कि ये आंसर में मिसप्रिंट है, वो नहीं हुआ प्रॉपर कंप्लीट, ठीक है। चार मंथ का सर, बच्चे कह रहे हैं सर क्रेडिटर तो चार महीने का, तो देखो क्रेडिटर चार बटे बारह ही लिया है, ठीक है, और बाकी आधे आधे महीने का तो आधे महीने का लिया है मैंने। क्लियर? चलिए एक और सवाल, और लास्ट सवाल तो हो ही गया। इस सवाल को देखिए आपसे हो जाएगा या नहीं होगा। ए बी लिमिटेड है, वेरिएबल कॉस्ट है, एवरेज बैकअप स्टॉक है, रॉ मटेरियल है, वर्क इन प्रोग्रेस फिफ्टी परसेंट है, finish goods one month, overhead expense दे रखा है, रिक्वायर्ड कैश बैलेंस तीन लाख रुपए आपका रिक्वायर्ड, रिक्वायर्ड का मतलब क्या है, एस्टिमेटेड ही तो है, ठीक है ना। तो पिछले वाले क्वेश्चन में अजम्पशन था कि नहीं लिया, यहाँ ले लेंगे पच्चीस परसेंट, और एक्सपेक्टेड एक लाख यूनिट है, मतलब लगभग लगभग यहाँ पे सब कुछ हो जाएगा ये डन। इसका आंसर बता दो, आंसर बता दीजिए इसका, थ्री फोर फाइव जीरो, ये इसका आंसर है सर। जो बच्चे कर रहे होंगे वो, बाकी इसका मैं सॉल्यूशन वैसे भेज दूंगा, ठीक है। तो working capital कैश नहीं लेना, लेना काउंट रिजर्व में, रिजर्व में सर कैश नहीं लेना। बच्चे कह रहे हैं इसका आंसर ये है, आप बुक में से बताइए यही आंसर है। इसका आंसर ये आ रहा है चौंतीस। हाँ मैंने कहा कुछ स्टूडेंट कह रहे हैं कि सर हमने ना पिछले वाले सवाल में पता है क्या किया है, पिछले वाले सवाल में इसमें यूनिट हमने ये ले लिया तो इसकी वजह से हमारे आंसर में डिफर आ रहा है, आंसर में डिफर आ रहा है, कोई बात नहीं, आपका आंसर करेक्ट माना जाएगा, क्योंकि पूरे पॉइंट तो हम ले नहीं सकते ना, तो डिफर आ सकता है आपका। करने का तरीका यही रहेगा बिल्कुल, ठीक है। दोबारा मैं बता देता हूं, अड़तीस जो भी आ रहा है ठीक है, वो चेक कर लेंगे। दोबारा बता देता हूं, इस क्वेश्चन में थोड़ा सा आपको क्या करना है, कंटिजेंसी रिजर्व जो है वहां पे आपको working capital, यानी आप इसको ऐसे कर सकते हो कि यहाँ पे कैश मत लो, विदाउट टोटल 50 आ जाएगा, माइनस जब करोगे यहाँ पे तो ये 38 आ जाएगा, 38 पे 10% ले लेना और लास्ट में कैश एड ऑन कर देना। या फिर आप कहीं रफली विदाउट कैश को ऐड करके एक नेट working capital निकालना, उसका 10% कंटिजेंसी ले लेना। यानी ये जो मैंने कंटिजेंसी लिखा हुआ है वो थोड़ा गलत हो गया क्योंकि क्वेश्चन में कहता है एक्सेप्ट कैश, ठीक है।